कैसा लगेगा अगर कोई कहता है कि आपके फोन पर आप क्या सर्च करते हैं, किससे बात करते हैं, कौन से मैसेजेस भेजते हैं, इन सारी चीजों पर आपकी गवर्नमेंट नजर रखती है। Pegasus कोई आम कंप्यूटर वायरस नहीं है जहां पर इन्फेक्शन के लिए आपको किसी लिंक पर क्लिक करने की जरूरत। Face time, I message या एक वीडियो मिस कॉल के थ्रू भी ये वायरस आपके मोबाइल में आ सकता है और बाद में ये मिस कॉल का नोटिफिकेशन भी डिलीट कर सकता है। बाद में कभी भी आपका कैमरा ऑन करके आपको देख सकता है, आपका माइक ऑन करके आपके कॉन्वर्सेशन सुन सकता है। ये रियल है या ब्लैक मिरर का एपिसोड? सुनने में ये काफी स्कैरी लगता है, राइट? लेकिन अलेजेडली दुनिया में 50,000 नंबर्स के साथ यही हुआ। कुछ दिनों पहले Amnesty International और Forbidden Stories ने जॉइंटली एक इन्वेस्टिगेशन किया जिसके बेसिस पर वो ये क्लेम करते हैं कि Pegasus नाम के एक डेंजरस spyware का इस्तेमाल जर्नलिस्ट, एक्टिविस्ट और पॉलिटिकल ऑपोजिशन पर भी किया है और इम्पॉसिबल 50,000 नंबर्स में से 300 नंबर्स इंडिया से। इस वीडियो के दो पार्ट्स हैं, एक कि ये Pegasus Project की थियोरी क्या है और दूसरा कि इस थियोरी में LOOPHOLES क्या है। अगर आपको इस वीडियो से ये पॉइंट समझने में हेल्प होती है तो इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें कमेंट्स में बताइए कि आप क्या सोचते हैं। भारत के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर एक आसान भाषा में वीडियोस बनाना हमारा मिशन है। हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए। But what is Pegasus? El Chapo, Osama bin Laden के बाद दुनिया का मोस्ट वांटेड मैन था। मैक्सिकन अथॉरिटीज ने पब्लिकली एक्सेप्ट किया कि उससे पकड़ने में Pegasus spyware की मदद हुई। Since then Pegasus has been the focus of many governments all around the world. Pegasus NSO group नाम की एक इजरायली साइबर सिक्योरिटी कंपनी ने बनाया हुआ एक spyware जो सिर्फ गवर्नमेंट्स को ही अपना Pegasus प्रोडक्ट बेचता है। प्रॉब्लम तब होता है जब इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल क्रिमिनल्स पर नहीं, रिपोर्टर्स पर नजर रखने के लिए होता है। सऊदी अरेबिया, यूएई, अजरबैजान जैसे देशों के जर्नलिस्ट ने लॉ सूट्स फाइल किए। According to them government use this spyware to track their activities. Bharat में इतना बड़ा बवाल इसलिए है क्योंकि इन 300 नंबर्स की लिस्ट में भारत के बड़े बड़े लीडर्स के भी नाम। ऐसी हेडलाइंस पढ़कर कोई भी डर जाएगा। लेकिन ये सारे मीडिया हाउसेस कितने श्योर? ग्लोबली जिन 17 मीडिया हाउसेस ने एक साथ आकर ये इन्वेस्टिगेशन किया है वो काफी सेफ लैंग्वेज यूज करता है। गार्डियन खुद कहता है the presence of a phone number in the data does not reveal whether a device was infected with Pegasus or subject to an attempted attack. The Wire का आर्टिकल एडमिट करता है कि फोरेंसिक प्रोसेस के लिए कई लिमिटेशंस थे और एक काफी छोटे ग्रुप के फोन्स एक्चुअली टेस्ट हुए। सोचिए, क्योंकि ऑब्वियसली फोरेंसिक टेस्टिंग के लिए कौन अपना फोन किसी एजेंसी के हाथ में देगा, कौन अपने सारे सीक्रेट्स उनके साथ शेयर करेगा। तो इन टोटल 50,000 नंबर में से सिर्फ 67 नंबर्स एक्चुअली फोरेंसिकली टेस्ट हुए। इसीलिए इस थियोरी में कुछ LOOPHOLES जरूर है। ये पूरा एनालिसिस इन कुछ अजम्पशंस पर बेस्ड है। नंबर 1, ये लिस्ट Pegasus अटैक के लिए ही बनी है। नंबर 2, ये लिस्ट क्रेडिबल है। नंबर 3, भारत के पास Pegasus spyware है। नंबर 4, और बाकी कोई देश नहीं, भारत ही खुद के लोगों को स्पाई कर रहा है। I mean why only suspect India? उनका लॉजिक यह है कि हमारे eminent businessman, political leaders, lawyers, जजेस का नंबर अगर एक लिस्ट में आता है तो ऑब्वियसली सिर्फ हमारी गवर्नमेंट हो सकती है जिनको उनकी इंफॉर्मेशन में इंटरेस्ट है। लेकिन आजकल हम इतने ग्लोबलाइज वर्ल्ड में रहते हैं कि सिर्फ हमारी गवर्नमेंट नहीं, कोई दूसरी गवर्नमेंट भी उन पर स्पाई कर सकती है। चाइना सर्वेलेंस के लिए बदनाम है और चाइना और भारत के बीच कैसे रिलेशनशिप है हम सबको पता है। एडवर्ड स्नोडन का नाम आपने सुना होगा। He was a whistleblower who exposed how America spies on people all over the world. तो लूप होल यह है कि अगर एक नंबर्स की लिस्ट का एक्सेस एनजीओज को हो सकता है तो ये तो बड़े बड़े सुपर पावर्स, उनके पास भी ये नंबर्स की लिस्ट पहुंच सकती है। ऐसी कौन सी लिस्ट है जिसमें rahul gandhi, इमरान खान जैसे बड़े बड़े पावरफुल लोगों के नंबर्स हैं? Right now there is no clarity about this. और अगर ऐसे सोर्सेस एग्जिस्ट करते हैं तो फिर ये भी बहुत डेंजरस। फोरेंसिक टेस्टिंग ऑब्वियसली सारे 50,000 नंबर्स पर नहीं हुआ, सिर्फ 67 नंबर्स पर हुआ। इनमें से भी 23 सक्सेसफुली इन्फेक्ट हुए थे और 14 नंबर्स पर अटेम्प्टेड पेनिट्रेशन के साइन थे। ये अटेम्प्टेड पेनिट्रेशन क्या है? बेसिकली आपको एक मैसेज आता है, उस मैसेज में एक लिंक होती है, अगर आपने उस लिंक पर क्लिक किया तो ही आप इन्फेक्ट होंगे। तो इन 14 नंबर्स के पास सिर्फ वो मैसेज था, एक्चुअल पेनिट्रेशन नहीं हुआ था। और एक लूपहोल ये है कि ये एनालिसिस सिर्फ एप्पल के फोन्स पर हो सकता है, एंड्रॉइड पर नहीं, क्योंकि एंड्रॉइड ये सारी इंफॉर्मेशन लॉग नहीं करता। और एक लूपहोल ये है कि अगर आपने फोन चेंज कर दिया है और आप पर पहले कभी अटैक हुआ है तो फिर ये ट्रैक नहीं हो सकता। वॉशिंगटन पोस्ट का ये रिपोर्ट कहता है कि भारत के 22 स्मार्टफोन्स में से सिर्फ 10 स्मार्टफोन्स को टारगेट किया गया था और उनमें से भी सिर्फ 7 एक्चुअली इन्फेक्ट हुए थे। यानी कुल मिलाकर इस छोटे सैंपल साइज में भी 50% लोगों के पास Pegasus के ट्रेसेस मिले थे। ऑफ कोर्स 50% क्या, 1% भी चांस नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर किसी एक की भी प्राइवेसी को खतरा है तो हम सब की प्राइवेसी को खतरा है। लेकिन जब हम ये फैक्ट समझते हैं तो 50,000 का ये बड़ा नंबर और उससे एसोसिएटेड डर धीरे धीरे कम होने लगता है। ये सारे मीडिया हाउसेस ये एक्सेप्ट करते हैं कि जस्ट because एक नंबर इस लिस्ट में आता है, it doesn't mean कि वो नंबर Pegasus का टारगेट था। And then there is the loophole of volume. NSO कहता है कि वो अराउंड 5000 ऑपरेशंस हर साल कैरी करता है और इस लिस्ट में नंबर्स हैं 50,000। Pegasus कोई ऐसा सॉफ्टवेयर नहीं है कि जो आप एक बार खरीदेंगे और मल्टीपल डिवाइसेस में कॉपी करते जाएंगे, नहीं, ये पर डिवाइस पर लाइसेंस के बेसिस पर चलता है। और हर लाइसेंस की कीमत क्या होती है पता है? 2016 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने रिपोर्ट किया था कि NSO के इस टूल से 10 आईफोन्स पर नजर रखने के लिए 650,000 US dollars लगते हैं, plus half a million US dollars installation fee. So if all these 50,000 numbers were attacked by Pegasus, the company should have made 57 billion US dollars, whereas उनका 2020 का रेवेन्यू था only 243 million US dollars. इन दो नंबर्स में थोड़ा बहुत नहीं 23 गुना डिफरेंस है। लास्टली, क्या भारत के पास Pegasus है? सी, भारत ने ऑफिशियली ये एक्सेप्ट नहीं किया है जैसे मेक्सिको ने एक्सेप्ट किया था। 2019 में WhatsApp ने ग्लोबली 1400 Pegasus अटैक्स के बारे में रिपोर्ट किया था। इसमें 20 इंडियन नंबर्स भी थे, जिसके बाद भारत में एक एक्टिविस्ट ने RTI query register की, जिसमें हमारी होम मिनिस्ट्री ने Pegasus spyware को यूज करने से ऑलरेडी डिनाई किया। Right now with the given evidence सिर्फ एक बहुत बड़ा डाउट है कि Pegasus का इस्तेमाल इंडियन सिटीजन्स पर इंडियन गवर्नमेंट कर सकती है। Right now it's an allegation and nothing has been proved yet. See, please don't misunderstand, अगर कोई भी गवर्नमेंट ऐसे टूल्स का इस्तेमाल अपने सिटीजन्स पर नजर रखने के लिए कर रही है, then the government is at fault. There is no excuse for using something so powerful for reasons other than stopping terror attacks और नेशनल सिक्योरिटी। अभी के लिए हमारी गवर्नमेंट ने Pegasus का इस्तेमाल किया था या नहीं, ये एक बहुत बड़ा question mark. In my opinion, जिन लोगों के नंबर्स इस लिस्ट में है उन्होंने एक लीगल रेमेडी ढूंढना चाहिए, कोर्ट्स को अप्रोच करना चाहिए ताकि एक ऑफिशियल इंक्वायरी हो।
Amnesty International ने सारी प्रोसीजर ओपनली सामने रखी है। Remember, they were only able to check this on 67 numbers in total out of 50,000 in the list. बाकी 49,933 नंबर्स पर सिर्फ शक है कि उनको Pegasus का टारगेट किया। There has been no test yet. इसी तरह से हम आगे बढ़ पाएंगे और अदरवाइज इस पूरे इंसिडेंट से कुछ नहीं होगा, सिर्फ एप्पल कंपनी के स्टॉक्स गिरेंगे, मीडिया ट्रायल होगा और हमारे पार्लियामेंट्री सेशंस एक्यूजेशंस और एक्यूजेशंस को डिफेंड करने में चले जाएंगे। किसी को सजा नहीं मिलेगी और कोई कंक्लूजन नहीं निकलेगा। हाँ, ट्विटर पर हैशटैग जरूर ट्रेंड होंगे और फिर से हम पार्लियामेंट में एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन करना भूल जाएंगे, एक ऐसा डिस्कशन जो एक कॉमन मैन के लिए Pegasus से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट, और वो है data protection act. 2017 में ही सुप्रीम कोर्ट ने प्राइवेसी को एक फंडामेंटल राइट कहा है। 2018 में एक 10 मेंबर्स की कमेटी ने एक ड्राफ्ट data protection bill बनाया, लेकिन आज भी ये बिल पेंडिंग है। क्या हम Pegasus की न्यूज का यूज गॉसिप के लिए नहीं, कुछ प्रोडक्टिव अचीव करने के लिए कर सकते हैं? data protection act की डिमांड कर सकते हैं। लास्ट ईयर इंडियंस का डेटा कैसे यूज होगा इस बात पर गवर्नमेंट ने कई सारे चाइनीज ऐप्स को बैन किया था, लेकिन व्हाट्स the next step? आगे उसका कुछ नहीं हुआ। जब तक एक स्ट्रॉन्ग data protection bill नहीं आता तब तक फॉरेन कंपनी से, साइबर क्रिमिनल से एंड ऑफ कोर्स Pegasus जैसे spyware से भी हमें खतरा। अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि लोग सिर्फ हेडलाइंस पढ़कर ट्विटर पर हैशटैग्स देखकर अपने ओपिनियंस ना बनाएं। थोड़ा कॉमन सेंस लगाएं जो आजकल बहुत अनकॉमन होता जा रहा है, और यही सिंपल सी बात आप तक पहुंचाने से मुझे फर्क पड़ता है। हे एस टीम, हम हमेशा सोचते थे कि मीडिया भारत के बारे में इतनी नेगेटिव क्यों है, तो हमने एक पॉजिटिव सोल्यूशन बेस्ड अप्रोच अपनाया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन प्रेस कीजिए। अगर आप यहां पर नए हैं तो यहां पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिए और नए वीडियोस के अपडेट्स मिलने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए और ऐसे ही और पॉजिटिव वीडियोस देखने के लिए यहां पर क्लिक कीजिए, क्योंकि आपके सपोर्ट से मुझे फर्क पड़ता है।